आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे फार्मा सेक्टर के एक one of the best penny stock आपके लिए लेके आए हैं। SWOT Analysis के साथ में बताएंगे क्यों आपको इस स्टॉक में निवेश करना है। पांच साल से कंसिस्टेंटली प्रॉफिट दे रही है कंपनी और प्रमोटर की होल्डिंग लगभग सत्तर परसेंट के आसपास है, तो बढ़िया फंडामेंटल है। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं और पूरा SWOT Analysis के साथ में बताएंगे क्यों आपको निवेश करना चाहिए। हम बात कर रहे हैं Panchsheel organic limited, pharma sector की कंपनी वन इस टू वन का बोनस इशू भी अनाउंस किया है। कैसे पैसे कमाए जाएं, आइए विश्लेषण करते हैं और प्रॉफिटेबल आइडिया के बारे में आपको बताएंगे। स्टॉक आज पचास, आज लास्ट डे है अगर आप इसको एक्स बोनस डेट पर खरीदना चाहते हैं, अदरवाइज पचास परसेंट का फॉल होगा कल स्टॉक में, पर घबराने वाली बात नहीं है, वो एक अच्छा आइडिया है टैक्स बचाने के लिए। SWOT Analysis के माध्यम से हम पता लगाएंगे कि क्या स्ट्रेंथ्स है। चार की कंपोनेंट की बात करेंगे। सबसे पहले एस की बात करते हैं, स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ में एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है कंपनी को अपने प्रोडक्ट के बारे में, सस्टेनेबिलिटी और कंप्लायंस फ्रेमवर्क बहुत स्ट्रांग है इनका, और एक्सपोर्ट की बात की जाए तो पंद्रह से ज्यादा कंट्रीज में ये एक्सपोर्ट करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है जो एपीआई को बनाते हैं, बहुत महारत हासिल है इन लोगों को, और लोकेशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बहुत क्लोज है रॉ मटेरियल के as well as export driven companies के बात, बात की जाए। वीकनेस की अगर बात की जाए SWOT Analysis में तो रॉ मटेरियल अवेलेबिलिटी इंपैक्ट होती है, उससे कॉस्ट पर भी इंपैक्ट पड़ता है, मार्जिन्स पर भी इंपैक्ट पड़ता है। ओवरऑल इकोनॉमिक मैक्रो फैक्टर्स काफी ज्यादा डिमांड को इंपैक्ट कर सकते हैं। साथ साथ में क्योंकि इनका एक्सपोर्ट ड्रिवन है और रेवेन्यू जो जनरेट होता है वहां से बिलिंग जो होती है वो यूएस डॉलर या फिर यूरो में होती है, जो कि एक की फैक्टर है। अगर करेंसी अगेंस्ट चली जाती है तो वो उनको थोड़ा सा चैलेंज रहेगा। क्या अपॉर्चुनिटीज हैं? देखिए यहां पर डोमेस्टिक मार्केट की अपॉर्चुनिटीज की बात की जाए तो मार्केटिंग एफर्ट इंक्रीज हो रहा है, नीश प्रोडक्ट इनके बन रहे हैं, ये एक काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी है इनके पास में, नीश प्रोडक्ट में और भी ज्यादा कमाई कर सकते हैं। इंटरनेशनल मार्केट की भी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि यहाँ पर काफी सारे मार्केट अभी तक इन्होंने टैप नहीं किए हैं, जो कि इनको नए सोर्स ऑफ रेवेन्यू बना सकते हैं, तो आगे का ग्रोथ भी बहुत बढ़िया है। अब थ्रेट्स क्या होंगे? थ्रेट्स में देखिए कोरोना वायरस जैसे अगर इस तरह का ग्लोबल पेंडेमिक आता है तो सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन हो जाती है, जिसकी वजह से इनके प्रोडक्ट पे इंपैक्ट आता है। चाइना और इजराइल कंपनी आ रही हैं जो इनको लो कॉस्ट के साथ कंपटीशन देंगी, तो ये एक चैलेंज होगा। और अगर इंडिया में ही फॉरेन प्लेयर्स आ जाते हैं इनके सेगमेंट में तो ये भी इनके लिए चैलेंज रहेगा। इंडियन गवर्नमेंट की भी ड्रग पॉलिसीज है, जैसे आपने कोरोना वायरस का देखा, कोवैक्सीन गवर्नमेंट ने मार्केट प्राइस कैप किया हुआ है, तो इस तरह से गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती है प्राइसिंग, जो कि इनके मार्जिन्स को इंपैक्ट करेगा। साथ साथ में availability of materials and rising cost भी इंपैक्ट करती है इनके मार्जिन्स को। तो कुछ हद तक ये पास करने की कोशिश करते हैं, बट सारा का सारा नहीं कर पाते हैं। कंपनी ने डिविडेंड दिया है कंसिस्टेंटली, इंटरिम डिविडेंड जो दिया था डेढ़ रुपए का, फाइनल डिविडेंड पचास पैसे का, और साथ साथ में बोनस इशू भी अनाउंस किया है जो इसकी एक्स डेट दिसंबर छह है। अब अगर हम बात करें कंपनी का क्यों आपको इसमें निवेश करना चाहिए, फंडामेंटली एक स्मॉल कैप कंपनी है, 119 करोड़ की कंपनी है, वॉल्यूम भी कोई ज़्यादा नहीं है, चौंतीस हजार शेयर ऑन एवरेज रहते हैं। सेल्स का इंपैक्ट था 50 करोड़ से घट गई है 2021 में इनकी सेल, तो ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है, बट जो ग्रोथ ट्रेजेक्टरी बढ़ रही थी वो कम हो गई। प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए बहुत अच्छी, पाँच साल की कंसिस्टेंट प्रॉफिट है, पाँच करोड़ दो सालों में कंसिस्टेंटली प्रॉफिट दिया है इन्होंने। ऑलमोस्ट 69% के आसपास प्रमोटर होल्डिंग, 31 के परसेंट के आसपास पब्लिक होल्डिंग। अब पीयर कंपैरिजन किया जाए तो देखिए बड़ी बड़ी कंपनीज है, सन फार्मा, डीवी लैब्स, डॉक्टर रेड्डी, सिप्ला, उनके कंपैरिजन में प्राइस में भी कम है, मार्केट कैप में भी कम है ये कंपनी। पर पीई में देखा जाए तो रिलेटिवली एक लोअर रेंज पीई अभी भी है इसका, तो ये पोटेंशियल है इसको ऊपर जाने के लिए। अगर एक साल का परफॉर्मेंस देखा जाए तो सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस इसी कंपनी ने दिया है, Panchsheel ने आपको 232% का रिटर्न दिलाया है इस कंपनी ने। Why to invest, double benefit मिलता है आपको प्राइस एक्शन से, इसमें वॉल्यूम बढ़ेगा और साथ साथ में लॉस बुकिंग भी कर सकते हैं आप। लॉस बुकिंग कैसे करते हैं, देखिए टैक्स जब आप देंगे तो आपका जो भाव है वो 230 240 मान के चलें तो 120 के आसपास आपको दिखाई देगा एक दिन बाद जब आप निवेश कर चुके होंगे, तो उससे आपको 120 रुपए का लॉस बुक कर सकते हैं अदर कंपनीज के साथ में। घबराने वाली बात नहीं है, जो लॉस है वो आपका सात दिन के अंदर आपको दिखाई देगा कि आपके शेयर में अकाउंट जो है बोनस अकाउंट बोनस शेयर आ चुके हैं, तो आपका लॉस खत्म हो जाएगा। बट ये अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी है जो आपको समझनी है। दिसंबर 6 और 50% का फॉल हम एक्सपेक्ट करेंगे उस दिन यहाँ पर प्राइस में। ट्रेडिंग सर्कल के अकॉर्डिंगली आगे आने वाले समय में इनकी जो एक्सपोर्ट है वो ड्राइव होगी फर्दर अदर कंट्रीज में, जो कि इनके लिए अच्छा रेवेन्यू जनरेट करेगी। Good for tax reduction also, D I S में निवेश करते हैं, प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और आउटलुक हमारे हिसाब से बहुत बुलिश है। अगर कंपनी का हम देखें तो दो सौ सैंतीस के आसपास आप इस पे करंट मार्केट प्राइस है, करंट मार्केट प्राइस पर आप आज इसको खरीद सकते हैं। हमारे पेड मेंबर्स के लिए एक्सक्लूसिव वीडियो दिया गया है during the market hours. Non paid members आपको शाम को ये वीडियो मिलेगा। बुलिश व्यू है और अगर आप लॉन्ग टर्म का टारगेट करें आफ्टर एडजस्टिंग द प्राइस जो एक सौ बीस रुपए का होगा दिसंबर छह के बाद में, अगर आप तीन साल तक इसको होल्ड कर सकते हैं तो इसका भाव पांच सौ रुपए का हमारा व्यू लग रहा है। Remember after adjusting the price, तो बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा। चैनल का फीडबैक ध्यान रखिए और अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।